अहोई अष्टमी पर महिलाएं भूल कर भी ना करें ये काम, वरना संतान पर आ जाएगा संकट। संतान की सलामती और उज्जवल भविष्य के लिए हर साल kartik mass में कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अहोई अष्टमी व्रत रखा जाता है। नारद पुराण के अनुसार सभी माह में श्रेष्ठ कार्तिक माह की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को कर्काष्टमी नामक व्रत का विधान बताया गया है। सनातन धर्म में कार्तिक महीने का विशेष महत्व है। कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर अहोई अष्टमी मनाई जाती है। अहोई का शाब्दिक अर्थ है अनहोनी को होनी में बदलने वाली माता। इस संपूर्ण सृष्टि में अनहोनी या दुर्भाग्य को टालने वाली आदिशक्ति देवी पार्वती है, इसलिए इस दिन माता पार्वती की पूजा अर्चना अहोई माता के रूप में की जाती है। इस दिन विवाहित महिलाएं अपने पुत्र की लंबी आयु और सुखी जीवन के लिए व्रत रखती हैं। वहीं संध्याकाल में तारों को देखकर व्रत खोलती हैं। इस व्रत को करने से पुत्रवती महिलाओं को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। इस शुभ अवसर पर महिलाएं विधि विधान से अहोई अष्टमी का व्रत रखती हैं। इस वर्ष कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि 24 अक्टूबर को देर रात एक बजकर अठारह मिनट पर शुरू होगी। वहीं 25 अक्टूबर को देर रात एक अट्ठावन पर समाप्त होगी। आठ चौबीस अक्टूबर को अहोई अष्टमी मनाई जाएगी। ऐसा माना जाता है कि अहोई अष्टमी के व्रत के दौरान कुछ गलतियों को करने से साधक व्रत के पुण्य की प्राप्ति से वंचित रहता है और जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए अहोई अष्टमी के दिन कुछ कार्यों को करने से बचना चाहिए। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान शिव और माता पार्वती का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अहोई अष्टमी व्रत की विधि। अहोई अष्टमी के दिन माताएं सूर्योदय से पूर्व स्नान करके व्रत रखने का संकल्प लें। अहोई माता की पूजा के लिए दीवार पर गेरू से अहोई माता का चित्र बनाएं। साथ ही सेह और उसके साथ पुत्रों का चित्र बनाएं। अहोई माता की पूजा से पहले गणेश जी का पूजन करें। शाम के समय पूजन के लिए अहोई माता के चित्र के सामने एक चौकी रखें। उस पर जल से भरा कलश रखें। रोली चावल से माता की पूजा करें। मीठे पुए या आटे के हलवे का भोग लगाएं। कलश पर स्वास्तिक बना लें और हाथ में गेहूं के साथ दाने लेकर अहोई माता की कथा सुनें। इसके उपरांत तारों को या चांद को अर्घ्य देकर अपने से बड़ों के चरण स्पर्श कर आशीर्वाद लें।
आइए जानते हैं अहोई अष्टमी के व्रत का महत्व। अपने बच्चों की रक्षा और तरक्की के लिए माताएं यह व्रत रखती है। धार्मिक मान्यता है कि अहोई अष्टमी के दिन विधि विधान से किए गए व्रत के प्रभाव से माता और संतान दोनों के जीवन में सुख समृद्धि आती है और उनकी सभी परेशानियां समाप्त हो जाती हैं। आइए अब जानते हैं अहोई अष्टमी माता के मंत्र के बारे में। अहोई अष्टमी के दिन ओम पार्वती प्रियनंदनाय नमः मंत्र का 11 माला या 108 बार जाप करने से संतान से जुड़े सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। आइए अब जानते हैं भोजन कैसे करें। पूजा के समय अपने पुत्र या पुत्री को अपने साथ बिठाएं और भगवान को भोग लगाने के बाद सबसे पहले बच्चों को प्रसाद खिलाएं। साथ ही इस दिन ब्राह्मण जरूरतमंदों और गायों को भी भोजन कराना बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है। आइए अब जानते हैं अहोई अष्टमी के दिन क्या नहीं करना चाहिए। एक, पूजा की सारी सामग्री होनी चाहिए नई। अहोई अष्टमी में पूजा की सारी सामग्री नई होनी चाहिए। पहले इस्तेमाल की गई पूजा सामग्री का इस्तेमाल नहीं करें। इनके अलावा फूल, फल, मिठाई ताज़ा होनी चाहिए। दो, खुदाई करने से बचें। अहोई अष्टमी के दिन महिलाओं को मिट्टी से जुड़े कार्य करने से बचना चाहिए। इस दिन जमीन या मिट्टी से जुड़े कार्यों में खुरपी का इस्तेमाल न करें। पौराणिक कथा के अनुसार मिट्टी की खुदाई के वक्त एक साहूकारनी से सेई के बच्चे की मौत हो गई थी और इसके बाद उसका पूरा परिवार उजड़ गया था। अहोई माता और सेई की पूजा करने के बाद ही उसे संतान की प्राप्ति हुई थी। तभी से ये व्रत रखने की परंपरा चली आ रही है। तीन, करवे का इस्तेमाल। अहोई अष्टमी के व्रत में जिस करवे में जल भरकर रखा जाता है वो वही करवा होना चाहिए जिसका उपयोग आपने करवा चौथ पर किया है। इसके अलावा पूजा की अन्य सामग्री नई होनी चाहिए। पूजा में मुरझाए फूल या इस्तेमाल हो चुके फल मिठाई का पुनः प्रयोग न करें। चार, तामसिक भोजन। अहोई अष्टमी के व्रत में खानपान का विशेष ध्यान रखें। व्रत रखने वाली महिलाएं निर्जला उपवास करें और घर के अन्य सदस्यों के लिए प्याज या लहसुन वाला खाना न बनाएं। हो सके तो इस दिन सात्विक भोजन का ही सेवन करें। पाँच, नुकीली या धारदार चीजें। अहोई अष्टमी के व्रत में धारदार या नुकीली चीजों का बिल्कुल इस्तेमाल न करें। इस दिन चाकू, छुरी, कैंची या सुई जैसी चीजों के उपयोग से बचें। व्रत में इनका इस्तेमाल अशुभ समझा जाता है। छह, तांबे का इस्तेमाल। अष्टमी के दिन तांबे का इस्तेमाल वर्जित होता है। इस दिन केवल स्टील से बने बर्तन का इस्तेमाल करना चाहिए। सात, इस दिन सिलाई का काम ना करें। अहोई अष्टमी के दिन सिलाई नहीं करनी चाहिए क्योंकि सिलाई में भी नुकीली चीजों का इस्तेमाल किया जाता है।
आठ प्रसाद में ना डालें प्याज और लहसुन। अहोई अष्टमी के दिन बनने वाले खाने में लहसुन और प्याज नहीं डालना चाहिए। आपने गौर किया होगा कि किसी भी प्रसाद में लहसुन और प्याज नहीं डाला जाता। कहा जाता है कि लहसुन की उत्पत्ति राक्षस से हुई थी, इसलिए पूजा पाठ में या किसी भी शुभ काम में इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है। नौ काले रंग के कपड़े। अहोई अष्टमी के दिन व्रत रखने वाली औरतों को काले, नीले या डार्क कलर के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। भगवान गणेश का नाम लिए बगैर इसकी पूजा शुरू न करें। कहते हैं कि अहोई पर तारों की छाव में अर्घ्य देने के लिए कांसे के लोटे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दस बच्चों का रखें ख्याल। यह व्रत महिलाएं अपने बच्चों के लिए रखती हैं, इसलिए इस दिन बच्चों को बिल्कुल भी डांटना नहीं चाहिए। ग्यारह अहोई अष्टमी के दिन किसी बड़े का अपमान ना करें, ना ही किसी को अपशब्द कहें। बारह इस दिन लड़ाई झगड़ा करने से भी बचना चाहिए। ऐसा करने से आपका व्रत खंडित हो सकता है। तारों को अर्घ्य देते समय स्टील से बने लोटे का ही इस्तेमाल करना चाहिए। इसके लिए तांबे के लोटे का इस्तेमाल ना करें। अहोई अष्टमी के दिन क्या करें? एक अहोई अष्टमी व्रत को निर्जला किया जाता है। दो व्रत के दौरान अहोई माता की विधिपूर्वक पूजा अर्चना करें। तीन पूजा थाली में विशेष चीजों को शामिल करें। चार अहोई अष्टमी व्रत कथा का पाठ जरूर करें। पांच रात में तारे को अर्घ्य देने के बाद ही व्रत का पारण करें। छह श्रद्धा अनुसार गरीब लोगों में अन्न, वस्त्र और धन का दान करें। सात सात्विक भोजन का सेवन करें। आठ ब्रह्मचर्य नियम के नियम का पालन न करें। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में अहोई माता की जय जरूर लिखें। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।